नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका Talk with Punit चैनल में। दोस्तों आज के इस नोटिफिकेशन में मैं आपको बताने वाला हूं DCCB Bank नई भर्ती 2020 के बारे में। DCCB Bank में सपोर्ट स्टाफ के पदों पर भर्ती आई है। योग्यता है यहां पर केवल 10वीं पास और सैलरी आपको मिलेगा बावन हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ। तो इसी के बारे में आज मैं आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, कितना एग्जामिनेशन फीस लगेगा, वो सारा कुछ आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन होते हैं वो सभी आपको मिलते रहें। मैं रोज़ाना आपके लिए गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशंस लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों आज जिस वैकेंसी के बारे में हम आपको बता रहे हैं वो वैकेंसी DCC bank Sambalpur recruitment 2020 की है। सपोर्टिंग स्टाफ के पदों पर वैकेंसी है और इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। कैसे फॉर्म फिल करना है, क्या कुछ सिलेक्शन प्रोसेस है, वो सारा कुछ आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, अन्यथा आपसे इसकी बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ छूट जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके एडवर्टीजमेंट के बारे में। तो दोस्तों अभी हाल ही में एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है चार सौ पंचानवे नंबर का, जिसके अंदर सपोर्टिंग स्टाफ के पदों पर भर्ती होने वाली है। टोटल वैकेंसी यहाँ पर 30 पदों पर भर्ती होगी। और अगर हम सैलरी की बात कर लें तो दोस्तों यहाँ पर जो मिनिमम सैलरी आपको मिलेगा सोलह हज़ार छः सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलने वाला है। और ये सैलरी मैक्सिमम अगर हम बात करें तो बावन हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा। तो जो सैलरी का जो स्ट्रक्चर है वो सोलह हज़ार से लेकर के बावन हज़ार के बीच तक का आपको सैलरी मिलेगा। मैक्सिमम आपको यहाँ पर बावन हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ का आपको सैलरी मिलेगा। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मिनिमम एज 21 साल है और मैक्सिमम यहाँ पर 32 साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही कुछ अधिक उम्र वाले कैंडिडेट्स भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो एज में रिलैक्सेशन के लिए आप इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर जिसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो रिटर्न एग्जाम के बेस पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। एक एग्जाम कंडक्ट होगा जिसके अंदर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। तो दोस्तों अगर आपको एग्जाम का सिलेबस चाहिए और लास्ट ईयर्स के पेपर चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको इसका सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा और आपको लास्ट ईयर्स के पेपर्स भी ला करके दे दूंगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कमेंट कर देना है। बात करें अगर हम इसके लास्ट डेट के बारे में तो दोस्तों फॉर्म की शुरुआत 6 मई 2020 से हो चुकी है और फॉर्म के भरने की जो लास्ट डेट है वो 25 मई 2020 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर, ताकि आपके जितने भी फ्रेंड हैं 10वीं पास वो इस फॉर्म को भर सकें, उनको भी इस वैकेंसी के बारे में जानकारी मिल जाए। तो व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर सभी पर शेयर कर दीजिएगा। बात करें इसके फ़ी पेमेंट करने की लास्ट डेट की तो इसका फ़ी पेमेंट करने का लास्ट डेट भी 25 मई 2020 है। अगर हम बात करें इसके एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में तो दोस्तों इसका जो एप्लीकेशन फ़ीस है जर्नल के लिए सात सौ रुपये का है। इसके अलावा ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए भी सात सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे करना होगा। इसके अलावा एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप के लिए चार सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा। तो फीस यहाँ पे नॉर्मल सा फीस है, सभी, अ, इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। पेमेंट करने के लिए ऑनलाइन मोड आपको पेमेंट करना होगा, debit card, credit card, net banking और ऑनलाइन आप इसके जमा कर सकते हैं। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये वैकेंसी जो है दसवीं पास है। अगर आप दसवीं पास है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा कि जो आपने दसवीं पास किया है उसमें एक ओडिया लैंग्वेज जरूर होना चाहिए, यानी कि आपका एक ओडिया सब्जेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप एलिजिबल माने जाएंगे। ये इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कहा गया है। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर इक्कीस से लेकर के बत्तीस साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही ओबीसी के लिए पैंतीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं, एससी के लिए सैंतीस साल और एसटी की सैंतीस साल है। इसके अलावा एक्स सर्विस मैन भी यहाँ पर सैंतीस साल तक के कैंडिडेट्स फॉर्म को भर सकते हैं। साथ ही अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स और जनरल कैटेगरी में हैं तो आपके लिए बयालीस साल तक के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो एज लिमिट में भी सभी वैकेंसी भर सकते हैं, बड़ी बड़ी एज वाले भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। वैकेंसी की डिटेल की मैंने आपको बता दिया। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है, तो दोस्तों जो हमारा सपोर्टिंग स्टाफ का जो वैकेंसी है इसके लिए जनरल के लिए मेल की दस सीटें हैं, फीमेल की यहाँ पर पाँच सीटें, एससी मेल की पाँच सीटें, एससी फीमेल की यहाँ पर दो सीटें हैं, एसटी की तीन सीटें, एसटी फीमेल की यहाँ पर दो सीटें हैं। इसके अलावा एससी बीसी में दो सीटें मेल की और एक फीमेल की सीटें हैं। टोटल वैकेंसी यहाँ पर तीस पद हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स फॉर्म को भरना चाहें भर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दे दिया है, उस नोटिफिकेशन को आपको अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अप्लाई नाउ का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करके ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होगा। ऑनलाइन फॉर्म करने का पूरा प्रोसेस आपको मैंने बता रखा है, ठीक है। लिंक पर क्लिक करना है और आपको इस पूरे फॉर्म को फिल करना होगा, ठीक है। इसके अंदर अपना नाम, father name, date of birth सारे आपको करेक्ट डिटेल भरने हैं। जो भी आपके टेंथ के सर्टिफिकेट में है वही नाम, फादर नेम और मार्क्स वगैरह आपको फिल करना है। उसके बाद लॉगिन करके आपको सारी जानकारी को फिल करने के बाद पेमेंट कर देना है, सक्सेसफुली आपका पेमेंट हो जाएगा। तो ये मैंने आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बता दी है। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, अप्लाई नाउ का लिंक आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, अच्छे से पढ़ लीजिएगा और फॉर्म को फिल कर लीजिएगा। कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल Talk with Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार की गवर्नमेंट जॉब और प्राइवेट जॉब के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर मिलूंगा एक नई वैकेंसी के साथ, एक नए नॉलेज के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।